हलो फ्रेंड्स हमारे चैनल सिंपल नॉलेज में आपका स्वागत है सरदी का समय सुरू हो चुका है और यही आपके स्वास्थ पर ध्यान देने का सबसे सही समय है और इस मौसम में बहुत सारी फल और सबजीयां आती हैं जिसका सेवन सेहत के लिए काफी फायदे मंद होता है हरी सबजीयों का सेवन तो हमेशा ही सेहत के लिए बहुत अच्छा राता है लेकिन ताजी पत्तेदार सबजीयों को सुपर हिल्दी माना जाता है सर्दी का मौसम शुरू होते ही बजार में हरी भरी पत्तेदार सबजियों की बहार आ जाती है और इन में से एक हरी सबजी मेथी भी है हरी मेथी गुडों की खान है आप इसे ना सिर्फ सबजी के रूप में बलकि इसे पराठों के रूप में भी खा सकते है मेथी अपने सेहत भरे गुडों के कारण बेहत लाबदायक होती है पौश्टिक और स्वास्थ बर्धक मेथी आपकी कई तरह की स्वास्थ समस्याओं का समधान कर सकती है आयुर्वेद मेथी सरीर में गर्मी पैदा करके बाड़ी के तापमान को इस्तिर रखने में मदद करती है और इसकी सुगंध भोजन के स्वाद को बढ़ा देती है लेकिन मेथी के हरे साग के खाने के और भी बहुत से फायदे है इसलिए डाक्टर इसे किसी न किसी रूप में खाने की सलाह देते है तो चलिए जानते हैं मेथी के साग खाने के फायदे क्या है और इसे क्या नुक्सान हो सकता है और इसकी सेवन की विधी और इसे कितनी मातरे में खाना चाहिए इसके पहले, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, तो फ्लीज हमारे चैनल को सब्झाइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुत सकें, और अगर सब्झाइब किया है तो थेंक्यू तो सबसे पहले जानते हैं मेथी क्या है इसे आमतर पर हिंदी में कसूरी मेथी के नाम से भी जाना जाता है और इसकी सब्जी टेस्टी लगती है इसलिए अधिक तर लोग इसे खाना पसंद करते हैं कुछ घरों में तो इसे सुखा कर भी रख लेते हैं और जब या बजार में नहीं आता है तब इसे बना कर खाते हैं तो चलिए जानते हैं इसके स्वास्तलाब या हेल्दी बेनिफिट के बारे में निट्रिशन से भरपूर है मेथी मेथी के पत्टे का सेवन करने का सबसे बड़ा फायदा या है कि इसके सेवन से शरीर को काफी सारे nutrition मिल जाते हैं मेथी के पत्ते फाइबर से भरपूर होते हैं इसमें vitamins और minerals भी प्रचुर मात्रा में होते हैं इसके अलावा इसमें vitamin C, K, A, folate iron आदी पाये जाते हैं करती हैं, जिसमें कब्ज और गैस भी सामिल है, मेथी के पत्ते में मवजूद अगुलन सील फाइबेर कब्ज को कम करता है, मेथी की हरी पत्ती की सब्जी खाने से आपका पाचंतंत्र सुचारों रूप से काम करता है, एसे अपच कब्ज गैस की समस्य verkno निजात मिलता है । Is the 이 को यहीवि प्रापरटी कई मामलों में दाल चीनी प्राइद होता है कि की इस्में डाइबिटीश बिर्योधि कम करती है अगर आप चाहें तो प्रदिन मेथी की पत्तियों का रास निकाल कर पिएं इससे बढ़ी हुई सरकरा नियंत्रण में हो सकती है वजन कम करता है मेथी का पत्ता हरी मेथी फाइबर में अधिक और कैलोरी में कम होती है यदि आप इसका सेवन करते हैं तो इसमें मेथी का पत्ता वजन कम करने का बहुत ही अच्छा विकल्प है इसकिन के दाग धब्बे दूर करता है मेथी का पत्ता चेहरे की खूपसूर्ती बढ़ाने में मेथी कम गुड़वान नहीं है इसे पीस कर चेहरे पर लगाने से तवचा में चमक के साथ साथ कसाव भी आता ह मेथी के पत्ते का सेवन इसकिन पर होने वाले निसान या दाग धब्बे को कम करने में फायदे मन रहता है यदि आपके चेहरे पर दाग धब्बे हैं तो मेथी के पत्ते का नेचुरल तरीके से प्रियोग करके इससे छुटकारा पाया जा सकता है मेथी का जूस या फिर इसकी सबजी बना कर भी खा सकते हैं चाहें तो पानी के कुछ बूदों के साथ मेथी के बीज का पाउडर मिला कर पेश्ट बना लें और इस पेश्ट को चेहरे पर लगागर 15 मिनट बाद धोलें इससे चेहरे पर दाग धबों से राहत मिलेगी इसके अलामर रूखे तोचा और बालों के लिए भी ये बहुत लाप्रद है क्योंकि ये तोचा को नमी प्रदान करती है बालों को लंबा और चमकदार बनाता है मेथी के पत्ते के सेवन से बाल लंबे और चमकदार होते हैं इसका आप किसी भी रूप में सेवन कर सकते हैं इससे आपको फायदा ही मिलेगा इसकी पत्तियों को पीश कर स्वेलप पर लगाएं और 40 मिनट तक लगा रहने दें फिर ठंडे पानी से बाल धोलें इससे बाल लंबे काले और चमकदार होते हैं साथ ही बालों का जड़ना भी रुख जाता है हड्डियों के लिए फायदे मंद है मेथी का पत्ता मेथी के पत्ते में प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है यह बोन मेटाबालिज्म के लिए काफी अच्छा होता है बोन मेटाबालिज्म एक निरंतर प्रक्रिया है जहां नये उतक बनते हैं हड्डि में चोट, फायक्चर या खरोच होने पर प्रोटीन ही इससे सही करने में मददगार होता है और मेथी के पत्ते में भरपूर मातर में प्रोटीन पाया जाता है इसलिए मेथी के पत्तियों का सेवन हड़ी के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है पेट के कीडे को खत्म करता है मेथी का पत्ता पेट में कीड़े होने पर भी मेथी आपके लिए एक सटीक उपचार है अधिकतर बच्चों में समस्या होती है ऐसे मेथी के पत्चियों का राष निकाल कर बच्चों को एक चमच प्रदिन पिलाने पर क्रिमी समाप्थ हो जाती है सर्दी से बचाता है मेथी का पत्ता मेथी का पत्ता आपको सर्दी लगने से भी बचाता है इसका प्रद्दिन किसी न किसी रूप में सेवन करने से सर्दी से बचाओ होता है और आप इस मौसम की आम स्वास्त समस्याओं से बच सकते हैं जोडो और घुटनों के दर्द में लावकारी है या पत्ता घर के बड़े बुजूर्गों को आपने सर्दियों में मेथी और मेवे के लड़ू खाते तो जरूर देखा होगा इसका प्रमुख कारण है मेथी का सेवन आपको जोडों की दर्द से मुक्ति दिलाता है और घुटनों के दर्द में भी इससे काफी लाव होता है इसका बीजो या पत्तियां दोनों ही जोडों के दर्द में समान रूप से फायदे मंद होता है मेथी का पत्ता आपके लिए बहुत ही फायदे मंद है लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी हो सकते है मेथी के पत्ते खाने के बेनी फिर तो बहुत हैं लेकिन इसके नुक्सान को भी जानना चाहिए मेथी का अधिक सेवन करने से दस्त संबंधी सिकायत हो सकती है क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है कुछ लोगों को इसे खाने से अलर्जी भी हो सकता है जैसे गले में दर्द, चेरे पर सूजन आ दी इसे कच्च खाने से बचें क्योंकि ये कड़ूई भी बहुत होती है तो चलिए जानते हैं मेथी के पत्ते को आप किस-किस तरह से खा सकते हैं मेथी के पत्ते को सबजी के रूप में खा सकते हैं मेथी को उबाल कर उसका जूस भी पी सकते हैं मेथी के पत्ते को दाल के साथ भी पका कर खा सकते हैं मेथी के पराठे बना कर भी खा सकते हैं मेथी के पत्ते का आलू या पनीर के साथ सबजी बना कर भी खा सकते हैं यानि मेथी के पत्ते को आप कई तरह से यूज कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं एक दिन में कितना मेथी खा सकते हैं एक स्वास्त वेक्त एक दिन में 300 से 400 ग्राम मेथी का साख खा सकता है क्योंकि पकने के बाद इसका वजन काफी कम हो जाता है मेथी का पत्ता आपके लिए बहुत ही फायदे मंद है इसका सेवन आप आवसे करें लेकिन इसे अधिक मात्रा में ना खाएं उचित मात्रा में ही खाएं और अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज दो सेकेंड मुझे दे कर हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दे और इसे और लोगों के साथ भी सेयर करें जिससे और लोग भी इसका लाब ले सकें हमारा वीडियो इंड तक देखने के लिए थैंक यू